कोई भी त्यौहार क्यों ना हो, अगर कुछ मीठा बनाना हो तो सबसे पहले ध्यान आता है खीर का, chawalkikheer. तो आज हम बनाएंगे chawalkikheer, जिसको बनाना बेहद आसान है, वो भी बिल्कुल मलाईदार गाढ़ी, जैसा कि भंडारे में मिलती है। तो चलिए खीर बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पैन लेंगे, उसमें एक छोटी चम्मच घी डाल देंगे। घी जब गर्म हो जाएगा तब उसमें वन टेबल स्पून कटे हुए काजू और बादाम डाल देंगे। बादाम और काजू को लो फ्लेम पे हल्का सुनहरा होने तक भून लेंगे। बस हमारे काजू बादाम भून गए हैं, इसको निकाल लेंगे। अब इसी पैन में वन टेबल स्पून किशमिश डालेंगे और उसको भी भून लेंगे। किशमिश बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है तो ध्यान रखें और गैस का फ्लेम लो रखें। बस किशमिश भून गई है, अब इसको निकाल लेंगे। अब पाँच से छः हरी इलायची लेंगे और उसको कूट लेंगे और जो इलायची का छिलका है उसको निकाल के अलग कर देंगे। चाहे तो आप इसको चाय पत्ती में डाल दें, इससे चाय का टेस्ट दुगना हो जाएगा। बस अब इलायची को कूट लेंगे और इसको अलग रख लेंगे। इसकी जगह आप एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब एक पतीले को गैस पे चढ़ाएंगे और उसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, लगभग दो तीन चम्मच, जिससे कि दूध तले में चिपकेगा नहीं। अब एक लीटर फुल क्रीम दूध लेंगे और उसको पतीले में डाल देंगे। मैंने यहाँ पे कच्चा दूध का यूज़ किया है। अब दूध में अच्छे से उबाल आने देंगे। दूध में उबाल आ गया है। अब इसमें से तीन चम्मच के करीब दूध हम निकाल लेंगे और उसमें कुछ केसर के धागे डाल देंगे और इसको अलग रख देंगे। बचे हुए दूध में हमने जो खीर के लिए चावल भिगो के रखा था उसको डाल देंगे। चावल को अच्छे से धोकर 30 मिनट के लिए पानी में भिगो देंगे। मैंने यहाँ पे गोविंद बादशाहभोग चावल का यूज़ किया है, जो खीर बनाने के लिए जाना जाता है। यदि आप वेस्ट बंगाल से हैं तो आपको इस चावल के बारे में अच्छे से पता होगा। इसकी जगह आप कोई भी छोटी ग्रेन का चावल जैसे सोना मसूरी है या टुकड़े वाले चावल ले सकते हैं, लेकिन लंबे ग्रेन वाले चावल का यूज़ ना करें। मैंने एक लीटर दूध के हिसाब से वन थर्ड कप चावल का यूज़ किया है। दो से तीन चम्मच के करीब चावल हम बचा लेंगे, जिसको मिक्सी में डालकर एक पेस्ट बना लेंगे। दूध को एक बार चला लेंगे और मीडियम फ्लेम पे दस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। बीच-बीच में चलाते रहें, नहीं तो दूध तले में चिपक सकता है। दस मिनट के बाद एक बार चावल को चेक कर लेते हैं। हमारा चावल पक चुका है। मैंने जिस चावल का यूज़ किया है वो बहुत जल्दी पक जाता है, लेकिन अभी भी दूध और चावल अलग-अलग है। अभी इसको और दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। अब इसमें जो चावल हमने पीस के रखा था वो डाल देंगे।
साथ में केसर वाला दूध डाल देंगे। हमने जो इलायची कूट कर रखी थी वो भी डाल देंगे। हमने जो ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करके रखा था वो भी डाल देंगे। अब इन सबको एक बार अच्छे से मिला लेंगे। अब इसको और 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे या तब तक पकाएंगे जब तक कि kheer थोड़ी सी गाढ़ी ना हो जाए। बस ध्यान रखें बीच बीच में चलाते रहें। आप देख सकते हैं अब kheer पहले से गाढ़ी हो गई है। बस अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। मैंने यहाँ पे 4 टेबल स्पून चीनी डाला है। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ध्यान रखें चीनी हमेशा लास्ट में डालें। यदि आप पहले चीनी डाल देंगे तो चावल अच्छे से पकेंगे नहीं। अब चीनी को अच्छे से मिला लेंगे। अब मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए 5 मिनट के लिए या तब तक पकाएंगे जब तक kheer थोड़ी और गाढ़ी ना हो जाए। हमें kheer को बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ठंडा होने के बाद kheer और गाढ़ी हो जाएगी।
आप देख सकते हैं kheer अब पहले से गाढ़ी हो गई है। दूध और चावल अब अलग-अलग नहीं दिख रहे हैं बल्कि एक साथ मिल गए हैं। लेकिन kheer अभी भी थोड़ी सी पतली है जो ठंडे होने के बाद अच्छे से सेट हो जाएगी। बस अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और kheer को ढककर कम से कम आधे घंटे के लिए छोड़ दें। आधे घंटे के बाद आप देख सकते हैं kheer कितनी गाढ़ी हो गई है। बिल्कुल मलाईदार रबड़ी जैसी लग रही है ना।
आप भी मेरी इस रेसिपी को मेरे तरीके से बनाएं और बताएं आपको कैसी लगी।
यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, share करें और सब्सक्राइब करें।